अच बजए दस घंटे के लगातार जणने के बाद उन्होंने मुझे दिल्ली छोड़ा मैंने सुभई फिर अपना टिकट करा लिया मैं क्या करूँ मैं अपने समाज को मरने के लिए कैसे छोड़ दू अब यह तो सरकार के लोग बता सकते मेरा काम है कि मैं इमानदारिस अपन सुने जयपूर में भी दलीद महिला को चलाया गया है यह कानून का फेलियर है कि मैं यहां बोली लगवाने नहीं आए कि उनकी बोली लगाए जाए मैं तो चाहता हूं समान न्याय हो जो दूसरों के साथ वह हमारे साथ या फिर हमारा अपराद बताए कि हमारा पैदा हुन कि हमारी हत्या की जाएगी तो मैं वो जो दर्द है आज हम पूरे देश में प्रोटेस्ट कर रहे हैं यहां नहीं कर रहे हैं मैं फिर परशार से मांग करूंगा कि मुझे भेजा जाए मैं अपनी परिवार से मिलना चाहिए मैं कल फिर आ जाऊंगा सर कल चार गंटे पुली से मैं रिक्वेस्ट के जिए इस सिंगल आदमी पर चलने को राजी हूं आप हमारा फांज में परिक्तिनी जा रहा है मैं तो इस हमाज में पैदा हुआ हूँ तो मैंने का अगर मेरे की जाने से बिगड़ी तो पांच आदमी को डिलिकेशन भेदो मैं अकेला भी चल लेकि चलो को तो मैं आपके साथ चलूँगा इस से ज्यादा मैं क्या कर सकता हूं अब मेरा काम इंसे लड़ना थोड़ा यह सरकार की वर्दी थोड़ा यह तो आम जंता के भलाई के लिए कर दिये जो अभी उन से संतुष्ट नहीं हूं क्योंकि अभी जितने दर मेंगवाल के परिवार को न्याय नहीं मिला है मैंने उनसे भी वादा कि आदा पाली के परिवार आपको न्याय के दिलाएंगे मैं अपनी लड़ाएं लड़ना और मैं वकील हूं बहुत सवेधानिक तरह से लड़ता हूं देखें मैं का कल इन्होंने वापस भेजा मैं चला गया किसे जग्रात वड़े कि आ रही है कि वहां मटकी नहीं थी या यह कारण नहीं था उसको पहले से बीमारी थी या कई तरह की बाते हैं मैं बिना जाए कुछ कह नहीं सकता हूं मेरी पिरित के प साम रखा मैं जाकर देखूंगा तो बाकी बात बता हूं